नमस्कार, आप देख रहे हैं कच्चा चिट्ठा और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। दिल्ली के सीएम केजरीवाल और उनकी पार्टी अब पूरी तरह से बर्बादी के कगार पर है। जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे आम आदमी पार्टी को जोरदार झटके भी लग रहे हैं। चंडीगढ़ में भी अब केजरीवाल को जोरदार झटका लगा है, जिसकी वजह से केजरीवाल सदमे में ना चले जाएं। पूरे खेल को कैसे पलटा जाता है और कैसे हारी हुई बाजी को जीता जाता है, ये BJP से बेहतर कोई नहीं जानता है। चंडीगढ़ में BJP ने बड़ा खेल कर दिया है और केजरीवाल को चार सौ चालीस वोल्ट से भी ज्यादा तगड़ा झटका लगा है। तो क्या कुछ है पूरा मामला, इसी का पूरा कच्चा चिट्ठा खोलेंगे। केजरीवाल को जोरदार झटका, चुनाव से पहले हो गया खेला। तीन पार्षदों ने BJP का दामन थामा, केजरीवाल को दिखाया ठेंगा। चंडीगढ़ में हुए मेयर चुनाव को लेकर केजरीवाल की पार्टी ये आरोप लगा रही थी कि धांधली हुई है और अब इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के दौरान नया रिटर्निंग ऑफिसर नियुक्त करने का आदेश दिया है और साथ ही रिटर्निंग ऑफिसर को अगली सुनवाई में मौजूद रहने के लिए भी कहा है। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट में काउंटिंग के दौरान का वीडियो भी सुप्रीम कोर्ट को देने का आदेश दिया है। चुनाव के बैलेट पेपर को भी लाने का आदेश दिया है। मेयर चुनाव के पीठासीन अधिकारी अनिल मसीह पर सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी की। कोर्ट ने कहा कि चंडीगढ़ मेयर चुनाव में रिटर्निंग ऑफिसर अनिल मसीह पर मुकदमा चलाया जाना चाहिए, क्योंकि वो चुनाव प्रक्रिया में हस्तक्षेप कर रहे थे। अदालत ने कहा कि चुनाव अधिकारी ने माना है कि उन्होंने बैलेट पेपर से छेड़छाड़ की थी और उनके खिलाफ केस चलना चाहिए। यही नहीं, शीर्ष अदालत ने कहा कि बैलेट पेपर की वो खुद जांच करेगा। बेंच ने कहा कि इस चुनाव में हॉर्स ट्रेडिंग यानी पार्षदों का दल बदल चिंताजनक है। मेयर चुनाव को लेकर जिस तरह से पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट के chief justice D Y Chandrachud ने सख्त रुख अपनाया था और जैसे टिप्पणी की थी, उसे देखकर तो लगता है कि दोबारा चुनाव करने का आदेश जारी हो सकता है। एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई से पहले ही केजरीवाल को उसी के तीन पार्षदों ने ठेंगा दिखा दिया। चंडीगढ़ के नए मेयर मनोज सोनकर ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने BJP पर धोखाधड़ी से अपना मेयर बनाने का आरोप लगाया था। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से पहले उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। पंजाब BJP अध्यक्ष जितेंद्र मल्होत्रा ने इसकी पुष्टि की।
इस बीच चंडीगढ़ में आम आदमी पार्टी के तीन पार्षद पूनम देवी, नेहा मुसावत और गुरचरण काला BJP में शामिल हो गए हैं। पंजाब में मेयर चुनाव में कथित धांधली के आरोपों को लेकर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस संयुक्त रूप से सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी और चुनावी प्रक्रिया पर रोक लगाने की मांग के साथ ही नए मेयर के कामकाज पर रोक लगाने और चुनाव के तमाम दस्तावेज सील करने की मांग की थी। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी पहली सुनवाई में मेयर के कामकाज पर रोक लगाने के साथ ही तमाम चुनावी प्रक्रिया पर रोक लगा दी थी और बैलेट पेपर को सील करने का आदेश दिया था। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई से कुछ दिन पहले ही BJP ने उन्हें अल्पसंख्यक प्रकोष्ठ के महासचिव पद से हटा दिया था।
उन्नीस फरवरी की सुनवाई में अनिल मसीह भी कोर्ट में पेश हुए। मेयर चुनाव की सी सी टी वी से निगरानी की गई। देखा गया कि अनिल मसीह बैलेट पेपर पर कलम चला रहे थे, जिसे देख सी जे आई चंद्रचूड़ नाराज हो गए और कहा था कि इसे कोई बताओ कि सुप्रीम कोर्ट उसे देख रहा है।
आपके तीन पार्षदों के टूटने के बाद BJP के पास कुल सत्रह पार्षद हो गए हैं। इनके अलावा एक सांसद का वोट भी है और BJP को शिरोमणि अकाली दल के एक पार्षद का भी समर्थन है। ऐसे में अब BJP के पास कुल वोटों की संख्या उन्नीस हो गई है। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन के पास अब घटकर सिर्फ सत्रह वोट रह गए हैं, जिसमें आम आदमी पार्टी के दस और कांग्रेस के सात वोट शामिल हैं। चंडीगढ़ नगर निगम में कुल पैंतीस पार्षद हैं, जबकि एक सांसद का वोट मिलकर छत्तीस वोट डाले जाते हैं। ये ही फिर मेयर को चुनते हैं। चंडीगढ़ में तीस जनवरी को मेयर के चुनाव हुए थे। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी ने इंडिया गठबंधन के तहत चुनाव लड़ा था और संयुक्त रूप से उनके पास बीस पार्षदों के वोट थे। हालांकि प्रिसाइडिंग ऑफिसर या रिटर्निंग ऑफिसर ने कथित रूप से उनके आठ वोट रद्द कर दिए और सोलह पार्षदों के समर्थन वाले BJP के जीत का ऐलान कर दिया था। इसी दरमियान पार्टी नेताओं ने मनोज सोनकर को मेयर की सीट पर लाकर बैठा दिया। तब से ही आप कांग्रेस सोनकर को उनके पद से हटाने की मांग कर रही थी। चंडीगढ़ नगर निगम की सीटों के समीकरण की बात करें तो आम आदमी पार्टी आप के तीन पार्षदों के भाजपा में शामिल हो जाने की वजह से अब आपके पास दस वोट ही रह गए हैं। वहीं कांग्रेस के पास सात और शिरोमणि अकाली दल के पास एक पार्षद है। नौ पार्षद नॉमिनेट किए जाते हैं, जिन्हें वोटिंग करने का अधिकार नहीं होता है। अरुण सूद ने बताया कि भाजपा के पास पूर्ण बहुमत है और मेयर भाजपा का ही रहेगा। लोक भलाई की नीतियों के चलते चंडीगढ़ भाजपा का कारवां बढ़ता रहेगा। इस अवसर पर नेहा मुसावत ने कहा कि आम आदमी पार्टी अपनी नीतियों में असफल रही है। वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों से प्रभावित होकर भाजपा ज्वाइन कर रही हैं। पूनम देवी ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गरीबों और दलितों के मसीहा हैं। उन्होंने समाज के हर वर्ग के लिए बहुत विकास के काम किए हैं और वो भाजपा ज्वाइन करके खुश हैं। गुरचरण काला ने कहा कि वो पहले भी भाजपा में थे, कुछ लोगों के हाथों गुमराह हो गए, अब दोबारा भाजपा में ही हैं।
वहीं आप पार्षदों के BJP में शामिल होने पर पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े ने कहा कि चंडीगढ़ के पार्षद पूनम देवी, नेहा मुसावत, गुरचरण काला आज BJP में शामिल हो गए हैं। वे उसके साथ अपनी पार्टी के व्यवहार से नाखुश हैं। BJP उनका समर्थन करेगी और वे विकास में मदद करेंगे। आम आदमी पार्टी के नेता प्रेम गर्ग ने दो पार्षदों नेहा और पूनम के भाजपा में शामिल होने पर दुख व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि हमारे दो पार्षद नेहा और पूनम को भाजपा ने खरीद लिया है। यहां तक कि नगर निगम के मेयर जैसे चुनाव के लिए भी BJP को ऑपरेशन लोटस को अंजाम देना पड़ा। ये वाकई शर्म की बात है। न्यायालयों को सत्ताधारी दल द्वारा अपने धन के थैलों का उपयोग कर इस खरीद फरोख्त का अवश्य संज्ञान लेना चाहिए। हमारी मांग है कि अनिल मसीह की तरफ से धोखे से अवैध घोषित आठ मतपत्रों को वैध माना जाए और आपके उम्मीदवार को मेयर घोषित किया जाए। साथ ही सुप्रीम कोर्ट को नगर निगम में दल बदल विरोधी कानून लागू करने की दृढ़ता से सिफारिश करनी चाहिए, जहां चुनाव पार्टी प्रतीकों पर होती है। मेयर का चुनाव हाथ उठाकर होना चाहिए। भाजपा की सदस्यता लेने वाले पार्षद गुरचरण काला ने कहा कि आपने उनके ऊपर दबाव बनाया था। उन्होंने पीएम मोदी के कामों से प्रभावित होकर भाजपा की सदस्यता लेने की बात कही है। नेहा मुसावत ने भी आप पर इसी तरह के आरोप लगाए। चंडीगढ़ नगर निगम में मेयर पद का चुनाव छत्तीस पार्षद मिलकर करते हैं। सबसे ज्यादा वोट पाने वाला प्रत्याशी चुना जाता है। वर्तमान परिस्थितियों के हिसाब से भाजपा के पास सत्रह पार्षद, एक सांसद, चंडीगढ़ मेयर चुनाव में सांसद भी वोटिंग करते हैं और एस ए डी के इकलौते पार्षद का समर्थन है। वहीं आप और कांग्रेस को मिलाकर भी मात्र सत्रह ही वोट होते हैं। ध्यान देने वाली बात ये भी है कि नए राजनीतिक समीकरणों के आधार पर आपको कांग्रेस का समर्थन मिलना मुश्किल लग रहा है, क्योंकि उसने हाल ही पंजाब चंडीगढ़ का लोकसभा चुनाव अकेले लड़ने का ऐलान किया है। चंडीगढ़ में मेयर चुनाव पहले अठारह जनवरी के लिए शेड्यूल थे, लेकिन अनिल मसीह कथित रूप से बीमार पड़ गए थे। इसकी वजह से चुनाव को स्थगित करना पड़ा था। बाद में Punjab and Haryana high court के आदेश पर तीस जनवरी को चुनाव की तारीख तय हुई। चुनाव में सी सी टी वी से निगरानी भी की गई, लेकिन चुनाव में कथित रूप से धांधली हो गया। आम आदमी पार्टी और कांग्रेस ने चुनाव को रद्द करने के साथ ही मेयर का चुनाव फिर से करने की मांग की थी। अब सुप्रीम कोर्ट में अगली सुनवाई पर क्या होगा ये देखना काफी ज्यादा अहम है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट अगर दोबारा से चुनाव करने का आदेश देता है तो फिर सभी पार्टियों की मुश्किलें बढ़ जाएंगी। आपका क्या मानना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं। कच्चा चिट्ठा में फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।